BCCI 2025 के IPL में प्लेयर्स पर पैसों की बरसात करने जा रहा है। एक न्यूज़ सामने आई है, डिस्कस कर लेते हैं। एक तो ऑक्शन में जो पैसे मिलते हैं, कोई भी प्लेयर 20 करोड़ का, 25 करोड़ का, जितने का भी बिकता है, वो एक अलग चीज़ है। इसके अलावा BCCI ने क्या अनाउंसमेंट की है, उन्होंने अनाउंसमेंट ये की है कि ऑक्शन वाले पैसे तो आपके पास हैं ही, आपको हमने खरीदा है, सपोज कोई प्लेयर है वो 20 करोड़ में बिका है, 20 करोड़ में बिकने के बाद यहाँ पर बातें नहीं रुकेंगी। पहले ये होता था, ये तो सबको ही पता है, कोई अच्छा परफॉर्म करे तो उसको एक्स्ट्रा मनी दी जाती है, मैन ऑफ the match हो गया, और भी जो प्लेयर्स अच्छा परफॉर्म करते हैं उनको एक्स्ट्रा गिफ्ट गिफ्टिंग ले लें या चेक्स दिए जाते हैं। लेकिन अब BCCI क्या करने लगे, IPL के अंदर कोई एक मैच खेलेगा तो हर प्लेयर को एक मैच खेलने का साढ़े सात लाख इंडियन रुपीस में मिलेगा, सिर्फ एक मैच खेलने का। तो अगर कोई प्लेयर पूरे IPL के सारे के सारे मैचेस खेलता है, ऑक्शन वाले पैसे अलग हैं, ठीक है, सारे के सारे मैचेस खेलता है, तो आप लोग देखें एक करोड़ से ऊपर की अमाउंट बन रही है जो BCCI, उनको ऑक्शन के पैसे अलग और ये एक करोड़ की जो अमाउंट है ये अलग, दोनों पे करेगा। और आप लोग ये देखें कि अगर इसको हम लोग पाकिस्तानी रुपीस में करें, साढ़े सात लाख, आप अंदाज़ा करें चौबीस से पच्चीस लाख रुपए बनते हैं पाकिस्तानी। मैं आपको ये भी बताता चलूँ, ये जो एक सवा करोड़ के पास वैल्यू बनेगी, जो पूरा एक प्लेयर जो पूरा IPL के सारे मैचेस खेलेगा वो अर्न करेगा, ऊपर की अमाउंट सवा करोड़ के पास बन रही है। और आप देखें जो न्यू प्लेयर्स IPL में खिलाए जाते हैं, पीएसएल में सॉरी खिलाए जाते हैं पाकिस्तान की जानिब से, उनकी ये फीस होती है, उनको बीस से पच्चीस लाख टोटल मिलता है पूरा पीएसएल, ऑक्शन वाले कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। जो नया प्लेयर जिसको चांस दिया जाता है तो आप अंदाज़ा करें उसको बीस से पच्चीस लाख पे किया जाता है पूरा पीएसएल खिलाने का, ठीक है। ऑक्शन में उनको यही उनके टोटल मनी होती है। अब आप अंदाज़ा करें IPL कहाँ पर पहुँच गया है, वो लोग सिर्फ साढ़े सात लाख इंडियन रुपीस, पच्चीस लाख लगा ले पाकिस्तानी, हर प्लेयर को देंगे एक मैच खेलने का। पूरी टीम को आप अंदाज़ा लगाएं ग्यारह प्लेयर्स होते हैं, जब हम लोग अगर इंडियन रुपीस में देखें सेवन साढ़े सात लाख है, सेवन पॉइंट फाइव को अगर हम लोग टेन से करें पचहत्तर लाख, ये कोई eighty two eighty three lakhs, eighty three lakhs हर टीम को पे किया जाएगा एक मैच का। आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि IPL कितनी बुलंदियों को पहुँच गया और हमारा पीएसएल अभी तक कहाँ है। cricket से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ होगी तो लाजमी तौर पर शेयर कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना।